था म्यूजिक बीट, जिसपे सात दिन में सत्तर हज़ार सब्सक्राइबर हो गए थे। अभी अस्सी हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर हैं, उसको मुश्किल से बीस दिन हुए हैं। अभी दिन में दस पंद्रह कॉल्स आते हैं जिनको YouTube, फेसबुक, सोशल मीडिया से रिलेटेड कैसे अर्न करें वो सारी जानकारी चाहिए होती है, तो हम उनको प्रोवाइड करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विनोद शर्मा और एक बड़ी अपडेट आपके साथ लेकर के आ गया हूं। दोस्तों, आपने देखा होगा बाजार में कहीं ना कहीं लड़कियां नाचती हुई या लड़के थिरकते हुए दिखाई देते हैं। सामने कोई कैमरा लेके, फ़ोन लेके छोटी मोटी रील्स बना रहा होता है। सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया से कुछ युवा नाम कमा रहे हैं और कुछ युवा पैसे कमा रहे हैं। हालांकि सब तक ये जानकारी, हर किसी तक ये जानकारी नहीं है। जानकारी के लिए स्पेशली आज मेरे साथ मौजूद हैं Mandeep dhull Naman के नाम से व्लॉगिंग करते हैं और उसके साथ साथ बहुत सारा पैसा अर्न कर रहे हैं यूट्यूब के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू। तो उनसे जानेंगे छोटी सी उम्र में किस तरीके से करोड़पति बने थोड़े से समय में। तो मनदीप भाई स्वागत।
नमस्कार।
बॉम्बे रहते हैं मोस्टली, लेकिन आज भिवानी में मेरे साथ हुड्डा पार्क में बैठे हैं। बात करूंगा कैसे अर्न किया जा सकता है इस तरीके से। सोशल मीडिया पर लोग फेम तो हासिल कर लेते हैं रील्स वगैरह बना के, लेकिन पैसे कम कमा सक कमा रहे हैं। तो नॉलेज कैसे गेन करें इस तरीके की, और आप छोटे से समय में किस तरीके से अचीव कर गए इतना?
देखो क्या है ना, सबसे पहली बात तो ये है कि जैसे अ, मतलब ना जानकारी का अभाव होता है। मान लो अ, जैसे अगर कोई चैनल शुरू करना है तो लोगों को यही नहीं पता होता कि कैसे इस पे काम करें, कैसे इसका वॉच टाइम पूरा करें, कैसे इस पे टैग्स डालें, कैसे इसकी डिस्क्रिप्शन दें, कैसे इसका थंबनेल लगाएं ताकि वो रन हो। तो इन चीज़ों पे जब इंसान सीखना शुरू करता है, हालांकि एक और प्रॉब्लम है कि हरियाणा में सिखाने वाला कोई नहीं है। आप किसी से भी पूछेंगे जिनको थोड़ी बहुत नॉलेज है वो बताने से इनकार करता है। तो इसीलिए हम कोशिश करते हैं, मान लो हमारे पास दिन में दस पंद्रह कॉल्स आते हैं जिनको YouTube, फेसबुक, सोशल मीडिया से रिलेटेड कैसे अर्न करें वो सारी जानकारी चाहिए होती है, तो हम उनको प्रोवाइड करते हैं। अपने काम के साथ साथ ये हम सोशल वर्क करते हैं। मतलब एक किस्म से आप ये मान लीजिए कि अ, मतलब टेक्नोलॉजी आप टेक्नोलॉजी में आप हेल्प कर रहे हैं किसी की।
जी, मैं बात करूँ, मनदीप मेरे साथ काफ़ी दिन से जुड़े हैं, हम आपस में अच्छे फ्रेंड हैं। लगभग दस साल से ज़्यादा का ये समय हो चुका है। बॉम्बे रहते थे तब से शुरुआत इनकी एक आर्टिस्ट के तौर पर बॉम्बे में एक कलाकार के तौर पर हुई थी, लेकिन आते आते और धीरे धीरे कन्वर्ट होते होते आज के दिन एक फेमस यूट्यूबर बन चुके हैं। शायद आपको स्क्रीन पर कम दिखाई देते हैं, आजकल व्लॉगिंग करने लगे हैं, लेकिन एक कंपनी चलाते हैं मानवी क्रिएशन के नाम से। तो किस तरीके से यूट्यूब की दुनिया से जुड़े और इतना सारा अर्न कर पाए कि करोड़ों रुपए आपने इस यूट्यूब की दुनिया से कमा लिए?
तो क्या है ना, जैसे मान लो जब स्ट्रगल कर रहे थे मुंबई में, तो अ, जब एक्टिंग करने गए थे मुंबई, तो ये समझ में आ गया था कि अभी इस लाइन में कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि हम मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं। तो उसके बाद धीरे धीरे जैसे अ, मतलब मैं मुंबई से आया हुआ था, सोनीपत में बैठे हुए थे, आजकल एक फेमस चेहरा है हर्ष शिकारा, तो वो मामा जी हैं मेरे, तो हमारी ऐसी बात हुई कि यूट्यूब पे काम शुरू करें। तो then मैंने यूट्यूब पे काम शुरू किया और उसके बाद आज आप देख लीजिए, मतलब हमारा अ, मतलब मंथली रेवेन्यू लाखों में होता है। बहुत बहुत अच्छे से हमारी मानवी क्रिएशन कंपनी है, वो बहुत सारे, मतलब आप ये मानिए सेवेंटी परसेंट हरियाणा का कंटेंट आज हम मैनेज कर रहे हैं या फिर हमारा उनके साथ एग्रीमेंट है। तो ये अभी हमने, इससे पहले हम साउथ का काम करते थे, हमने तीन चार साल साउथ का काम किया, अभी हम हरियाणा का काम कर रहे हैं और छः महीने में हमने लगभग सत्तर परसेंट हरियाणा के कंटेंट पे हम कब्जा कर चुके हैं हमारी काबिलियत के दम पे।
मनदीप भाई, बात करें जिस तरीके से आप एक चैनल को रन कराने में काफ़ी टाइम कम लगाते हैं, कुछ आप स्टेटस पर डालते हैं, सोशल मीडिया पर आप डालते हैं, आपके फ्रेंड्स डालते हैं, मात्र दो चार दिन में आप हज़ारों में लाखों तक पहुंचा देते हैं अपने चैनल्स को, तो उसका दम की बात करें, वो काबिलियत कहाँ से आ पाती है या उसके पीछे क्या मेथड लगाते हैं, क्या तरीका होता है कि इतने कम समय में इतना जल्दी इतनी बड़ी अचीवमेंट?
देखो क्या है ना कि जैसे अभी मैंने रिसेंटली दो चैनल शुरू किए थे, एक का नाम था म्यूजिक बीट, जिस पे सात दिन में सत्तर हज़ार सब्सक्राइबर हो गए थे, अभी अस्सी हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर हैं, उसको मुश्किल से बीस दिन हुए हैं अभी। और दूसरा चैनल मैंने अभी परसों शुरू किया डीजे बीट के नाम से, वो म्यूजिक का ही चैनल है, उसके सब्सक्राइबर एक दिन में बारह हज़ार हो गए, अभी आज दूसरा दिन है, सत्रह अठारह हज़ार उसके सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो बेसिकली क्या है कि मतलब आप ये मानिए कि कुछ तो ऊपर वाले की रहमत होती है, एक चीज़ है कि आप जब कोई काम कर रहे होते हैं उस पर एक्सपीरियंस इतना होता है। दूसरी चीज़ ये है कि हम टैगिंग पे बहुत ज़्यादा, मतलब जो इंटरनेट चलता है या सर्चिंग जो चलती है वो एसईओ से चलती है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। तो उसमें क्या होता है, आप टैग्स अच्छे डालते हो, टाइटल अच्छा डालते हो, थंबनेल अच्छा यूज़ करते हो और डिस्क्रिप्शन अच्छे से प्रॉपर डालते हो, तो आपका चैनल रन हो जाता है। इसके अलावा मतलब ऐसा कोई सुपरविजन नहीं है, लेकिन हाँ मेरे पास रोज़ मतलब हज़ारों व्हाट्सएप मैसेजेज आते हैं, कॉल्स आती हैं कि चैनल कैसे चलाते हो। तो अच्छे कर्म करते रहिए और अपने काम पे रेगुलर सीखते रहिए, मतलब यूट्यूब की कोई भी पॉलिसी आती है वो आपको पता होनी चाहिए, तो इन्हीं चीज़ों के सहारे आपका चैनल आराम से चल पड़ता है।
आज के यूथ आपने भी देखे होंगे सोशल मीडिया पर काफ़ी रील्स बनाते हैं, काफ़ी कुछ करते हैं, ऊट पटांग सी हरकतें कि वो वायरल हो जाएं, लेकिन वायरल होने के बाद भी कुछ ज़्यादा कमा नहीं पाते, उन्हें तरीका नहीं मिल पाता। तो कैसे यूथ अपने फेम के साथ इजीली कमा भी सकता है, अर्न भी कर सकता है?
देखो क्या है ना, जैसे मान लो सबसे पहले बहुत सारे लोगों को जैसे फेसबुक पे पेज बना लेते हैं लोग, तो कई बार क्या होता है ना, अपने कंटेंट के साथ साथ वो रीयूज कंटेंट भी डालने लग जाते हैं किसी और का कंटेंट, तो उससे बचे। उसके अलावा जब जैसे आप यूट्यूब पे आते हैं, यूट्यूब पे भी सेम पॉलिसी लागू होती है कि मतलब आप यूट्यूब की जो आ, मतलब कंटेंट पॉलिसी, मोनेटाइजेशन पॉलिसी होती है उसके अगेंस्ट ना जाएं, मतलब जो भी काम करें वो हद में रहकर करें, और जिसका भी म्यूजिक यूज़ कर रहे हैं उसको एक तो क्रेडिट दें, दूसरी चीज़ वो लिमिट तक यूज़ करें ताकि आप उसको अपने चैनल को रन कर पाएँ और उससे आप पैसे कमा पाएँ।
मनदीप भाई, बात करूंगा यूट्यूब, फेसबुक या दूसरी सोशल मीडिया के ऐसे प्लेटफॉर्म, कौन सी एप्लीकेशन से सबसे ज़्यादा आप मानते हैं कि पैसा ज़्यादा कमाया जा सकता है?
देखो मतलब जो जो स्टेबिलिटी है वो यूट्यूब में ज़्यादा है, बट आज के टाइम पे अगर आप पैसे की बात करेंगे तो पैसे आज आप फेसबुक पे मतलब जो रिवेन्यू शेयर होता है वो ज़्यादा है। पहले यूट्यूब का जो शेयर है वो पचपन परसेंट है, मान लीजिए आपने एक रुपया कमाया है यूट्यूब पे तो आपको फिफ्टी फाइव परसेंट आपको मिलता है, forty five percent YouTube YouTube लेता है। और अगर हम फेसबुक की बात करें तो फेसबुक एट्टी फाइव परसेंट तक रिवेन्यू शेयर करता है आपके साथ।
बात करें जिस तरीके से आप म्यूज़िक चैनल्स के साथ काम कर रहे हैं, आपके काफ़ी सारे चैनल्स हैं, कंपनी आपने क्रिएट कर ली है। इससे पहले आप कह रहे थे कि साउथ की मूवीज़ में आपने काम किया है, उन मूवीज़ के साथ जुड़ के जिस तरीके से, तो कहाँ से ज़्यादा अर्निंग हो पाती है? कुछ लोग व्लॉगिंग में जा रहे हैं, कैटेगरीज होती हैं, तो किस कैटेगरी में सबसे ज़्यादा अर्न हो सकता है या कौन सी कैटेगरी सबसे ज़्यादा आदमी पब्लिश हो सकता है, पब्लिक ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकता है, तो कैसे कैटेगरी चूज़ करें और कौन सी कैटेगरी से ज़्यादा पैसा कमाया जा सकता है?
देखो क्या है ना कि कैटेगरी की अगर हम बात करें, मान लो व्लॉगिंग एक मतलब अगर इंडिया के लेवल पे बात करें तो जो कैटेगरी व्लॉगिंग की है वो बहुत अच्छी है, क्योंकि व्लॉगिंग पे रिवेन्यू एड्स अच्छी चलती हैं, उसका वॉच टाइम अच्छा आता है, तो उससे रिवेन्यू ज़्यादा जनरेट होता है। लेकिन अगर हम मतलब ओवरऑल बात करें तो आप जैसे मतलब जितना आपका कंटेंट यूनिक होगा, जैसे बहुत सारे लोग हैं वो कार्टून्स की वीडियो बनाते हैं, वो करोड़ों में अर्न करते हैं। तो मेन है कि आप क्या कंटेंट बना रहे हैं वो मायने रखता है। और इंडिया के हिसाब से आप व्लॉगिंग पे ज़्यादा फोकस करेंगे, क्योंकि आज आजकल आप देखेंगे इंडिया में व्लॉगिंग का ट्रेंड चल रहा है। तो उसके अलावा जैसे म्यूजिक्स में है ये, मतलब व्लॉगिंग आप बिना पैसे के भी शुरू कर सकते हैं अपने एक मोबाइल से, लेकिन म्यूज़िक में जैसे हम काम करते हैं तो म्यूज़िक के लिए आपको अच्छा खासा पैसा चाहिए होता है। तो एक यूथ को अगर शुरुआत करनी है, उसके अंदर एबिलिटी है बोलने की, वो नई नई चीज़ें एक्सप्लोर कर सकता है, क्योंकि व्लॉगिंग में ऐसा नहीं है कि आप पूरा घर ही दिखा सकते हो, आपको बाहर भी घूमना होता है। इवन आप बहुत सारे व्लॉगर हैं जो फ़ॉरेन भी जाते हैं। अ, मतलब मैं खुद भी अभी टारगेट कर रहा हूँ कि बाहर जाऊँगा, अभी जाने वाला था बट टिकट कैंसिल हो गई। तो इस तरीके से आप काम करेंगे तो व्लॉगिंग में आप एक अच्छा पैसा कमा पाएंगे।
कुछ लोग किसी को फॉलो करने लगते हैं और सेम कॉपी करने की कोशिश करते हैं, वो तरीका अच्छा है या फिर यूनिक तरीके से थोड़ा सा अपने आइडियाज़ के साथ नए सिरे से या नए तरीके से काम कर सकते
नहीं, मैं अभी कॉपी से मेरे को ध्यान आया, हरियाणा की एक बड़ी कंपनी है, मैं उनका नाम नहीं लूँगा। अभी मैं पीछे जब मैंने ये चैनल शुरू किया मेरा म्यूजिक बीट, तो पंद्रह दिन तक वो मेरे सारे थंबनेल, टैग, टाइटल कॉपी कर रहे थे। तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की फ़ोन करके कि आप या तो इसको हटा दीजिए या फिर मैं आपको कॉपीराइट स्ट्राइक भेजता हूँ। आप, आपको अगर अपना कंटेंट हटाना हो तो यूट्यूब पे यही तरीका है। तो देन उन्होंने अ, मतलब उसको रहने दिया, मतलब अ, उसके बाद नहीं डाला उन्होंने। तो क्या होता है ना कि आप अपने यूनिक तरीके से काम कीजिए, आप उस इंसान से इंस्पायर लीजिए, उसके टैग्स देखिए, टाइटल देखिए, ठीक है, लेकिन उसको ना अपने वे में डालिए। मतलब इंसान कोई ना कोई, हर कोई इंसान सीखता है हर अलग अलग जगह से, आप उसको सीख के डालिए, कॉपी पेस्ट मत कीजिए, क्योंकि वो एल्गोरिदम में फिर ज़रूरी नहीं है कि उसके टैग सर्चिंग में आपके आ जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता।
सेम हमारे साथ भी कई बार ऐसा होता है, बहुत से लोग फॉलो करते हैं, देखते हैं कि सेम थंबनेल मैं वैसा ही लगा दूं या इस तरीके से फॉलो करना होता है, लेकिन अपने तरीके से थोड़ा सा सीख के इंस्पायर होके आप कर सकते हैं, लेकिन सेम कॉपी करेंगे तो फ़ायदा भी नहीं होता और कहीं ना कहीं हो सकता है कि बड़ा नुकसान भी हो जाए। शायद हमारी टीम भी कई बार कहती है कि हम कॉपीराइट स्ट्राइक या कुछ ऐसा दे दें, लेकिन हम रोकते हैं कि शुरुआत कर रहे हैं, धीरे धीरे सीख जाएंगे, नहीं सीखेंगे तो हो सकता है आने वाले वक्त में ऐसा कोई आ, ये सज़ा है कॉपीराइट के तौर पर वो उनको मिल सकती है। और भी बड़ी बातें होती हैं, कॉपीराइट का उल्लंघन करना भी एक बड़ी बात है। मनदीप, किस तरीके से देखते हैं जो किसी की वीडियोस डाल लेते हैं या फिर कहीं ना कहीं उसकी थंबनेल कॉपी कर लिया है, उसका जो कहीं ना क्रिएटिविटी है उसके साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, तो कॉपीराइट का उल्लंघन के तौर पर कोई सज़ा वगैरह का प्रावधान है, किस तरीके से?
देखो, कॉपीराइट एक्ट है ना, वो अभी इंडिया में धीरे धीरे मजबूत हो रहा है। मान लो अभी तक कॉपीराइट की जो एक मतलब एक एक ही कोर्ट है वो मुंबई में है। और इसके अलावा जैसे अब अगर हम देखें साइबर क्राइम के वाया अगर कॉपीराइट एक्ट को देखें तो आपको मतलब आपको मतलब जेल से वो जमानत भी नहीं मिलेगी, ऐसा कानून है। तो आप इन चीज़ों से बचें और कोशिश करें थोड़ा कम क्रिएट करें, या फिर आप अगर किसी का कंटेंट यूज़ ही करना चाहते हैं तो एटलीस्ट आप उससे परमिशन लें। मतलब ऐसा ना हो कि आप किसी का कंटेंट ऐसे ही यूज़ करें फिर वो आपको परेशानी करेगा, और ये चीज़ें लंबे टाइम तक नहीं चलेंगी।
बात करें व्लॉगिंग की, व्लॉगिंग में क्या गैजेट चाहिए होते हैं और आप खुद क्या गैजेट यूज़ करते हैं, किस तरीके से एक अच्छा व्लॉगर बना जा सकता है?
देखिए, अगर हमारे पास बजट नहीं है तो सिंपल एक फ़ोन यूज़ कीजिए और फ़ोन पे मतलब आप ये ये कोशिश कीजिए कि जैसे मान लो कोई भी एक स्टिक से शुरू कर सकते हैं, वो तो सौ दो सौ रुपये में आ जाती है, एक बेसिक शुरुआत। अभी मेरी अगर मैं बात करूँ तो क्योंकि मैं म्यूज़िक चैनल्स पे काम करता हूँ, मेरे व्लॉगिंग पे मतलब अभी इतना मेरे, हालांकि मेरे चार लाख के आसपास सब्सक्राइबर है व्लॉगिंग के, लेकिन व्लॉगिंग क्या है, जैसे मेरे को म्यूज़िक पे बहुत ज़्यादा मेरा टाइम कंज्यूम होता है, तो मैं क्या है अभी गोप्रो नाइन यूज़ करता हूँ उसके लिए, मतलब व्लॉगिंग के लिए। और मेरे पास तो मतलब जैसे ड्रोन है डी जे आई मैविक मिनी, तो मेरे पास क्वालिटी है। लेकिन अगर किसी बिगनर को शुरुआत करना है तो आप मोबाइल से शुरू कीजिए, उससे अच्छा कुछ नहीं है।
तो ये थे मेरे साथ मनदीप स्पेशल, इनके साथ बातचीत रही। मेरा मोटिव रहता है हमेशा कुछ ना कुछ यूथ के लिए स्पेशल लेके आए ताकि आप भी अर्न कर सकें। हमारे चैनल के साथ जो भी जुड़े रहते हैं, जो हमारे साथ फेथफुली लोग जुड़े हैं, जो हमारे सदस्य हैं परिवार के BHIWANI UPDATE के या दूसरे जो चैनल हैं हमारे उनके, तो उन तक हम सही और सकारात्मक चीज़ पहुंचाते रहें। मनदीप का ये प्रयास, और आज एक छोटी सी उम्र में पच्चीस छब्बीस साल का लड़का है, काफ़ी ज़्यादा अर्न कर रहा है, बॉम्बे में स्पेशली अपना फ्लैट लेके रहता है और सालाना बात करें तो करोड़ों रुपए कमाता है। छोटी सी उम्र में शुरुआत ये प्रयास एक छोटे से युवा का। आप भी कर सकते हैं, सकारात्मक सोचेंगे तो अच्छे और पॉजिटिव रिजल्ट्स ही निकलेंगे। इस वीडियो को देख करके आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। इस वीडियो को शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद। राम राम। जय हिंद।